बच्चों, आखिरी ऑडियो में हमने सातवीं कक्षा का पहला पाठ समाप्त किया। क्या आप जानते हैं कि आज इस ऑडियो में मैं क्या करना जा रहा हूँ? हाँ, आमतौर पर हम पाठ समाप्त करने के बाद इसके नोट्स देते थे, है ना? आज मैं वही करने जा रहा हूँ। कृपया अपने अपने नोटबुक्स, कलम, पेंसिल आदि लीजिए। क्या आपको याद है कि पहले ऑडियो में मैंने कुछ शब्दों का अर्थ दिया था? आज मैं उन शब्दों का अर्थ एक बार फिर दूंगा, क्योंकि मुझे लगता है कि अधिकांश बच्चों को ऑडियो सुनकर अर्थ लिखने में कठिनाई होती है। इसलिए आप अब अपने स्क्रीन पर जो नोट्स देखते हैं वही अपने नोटबुक पर लिखिए। सबसे पहले हम नए और मुश्किल शब्दों के अर्थ लिखेंगे। फर्स्ट वन, पंछी। पंछी का मतलब है पक्षी। नेक्स्ट, उन्मुक्त। इस शब्द का मतलब है आजाद। देन गगन, आकाश। पिंजरबद्ध मतलब पिंजरे में बंद। कनक, इसका अर्थ है सोना। पुलकित, मृदुल। नेक्स्ट, कटुक, कड़वी। नेक्स्ट वन, निबोरी। अर्थ नीम के वृक्ष का फल। नेक्स्ट, गति, अर्थ वेग। नेक्स्ट वन, फुनगी। इसका अर्थ है पेड़ की सबसे ऊंची टहनी। नेक्स्ट, अरमान मतलब इच्छा। नेक्स्ट, नभ, आकाश।
नेक्स्ट वन सीमा, मीनिंग हद, हद। नेक्स्ट क्षितिज, इसका अर्थ है जहां धरती और आकाश मिलते हुए दिखाई देते हैं। नेक्स्ट वन होड़ा होड़ी, इसका अर्थ है मुकाबला। नेक्स्ट वन नीड, मतलब घोंसला। नेक्स्ट वन आश्रय, मीनिंग सहारा। The last one is विघ्न, इसका मतलब है बाधा। So children, I gave the English meaning of these words in the first audio. So those who want, they can write the English meaning with the pencil in your notebook. But in the exam, if you want to get mark, you must write the Hindi meaning itself. It's clear? अब देखिए अगला हेडिंग। अगला हेडिंग है एक वाक्य में उत्तर लिखिए, means write the answers in one sentence. So children, all these are one mark questions, and if you want to get one mark, you must write the answer in one complete sentence itself. It's clear? The first one is पिंजरे में रहकर पक्षी क्या नहीं कर पाएंगे? पिंजरे में रहकर पक्षी क्या नहीं कर पाएंगे? Meaning of this question is, what will the bird not be able to do while staying in the cage? इसका उत्तर क्या है? पिंजरे में रहकर पक्षी गा नहीं पाएंगे। Means the bird won't be able to sing while staying in the cage. See the second one, पक्षी क्या पीना पसंद करते हैं? क्वेश्चन, पक्षी क्या पीना पसंद करते हैं? Meaning of this question is, what do birds like to drink? इसका उत्तर क्या है? हाँ, पक्षी नदी में बहता जल पीना पसंद करते हैं। पक्षी नदी में बहता जल पीना पसंद करते हैं। Means birds like to drink water flowing in the river.
देखिए अगला प्रश्न, पक्षियों को क्या खाना सबसे अच्छा लगता है? पक्षियों को क्या खाना सबसे अच्छा लगता है? Meaning what do birds like to eat most? इसका उत्तर क्या है? पक्षियों को नीम की कड़वी निबोरियां खाना सबसे अच्छा लगता है। पक्षियों को नीम की कड़वी निबोरियां खाना सबसे अच्छा लगता है। That means the bird like to eat what? The bitter seeds of neem tree. Fourth one, पक्षी कैसे पिंजरे में बंद है? पक्षी कैसे पिंजरे में बंद है? Means what kind of cage was the bird locked in? इसका उत्तर क्या है? पक्षी सोने के पिंजरे में बंद है। सोने के पिंजरे में बंद है। Means the bird was locked in a golden cage. Now see the last one. पक्षी क्या सपना देखते हैं? पक्षी क्या सपना देखते हैं? Means what do birds dream? इसका उत्तर क्या है? हाँ, पक्षी दूर आकाश उड़ने का सपना देखते हैं। That means the birds dream to fly in the sky. I hope you understood the meaning of these question answers. So these are one mark question answers. बच्चों, अब देखिए अगला शीर्षक। अगला शीर्षक है दो या तीन वाक्यों में उत्तर लिखिए। What is दो या तीन वाक्यों में उत्तर लिखिए? Meaning is write the answers in either two or three sentences. The first question is, हर तरह की सुख सुविधाएं पाकर भी पक्षी पिंजरे में बंद क्यों नहीं रहना चाहते? हर तरह की सुख सुविधाएं पाकर भी पक्षी पिंजरे में बंद क्यों नहीं रहना चाहते? What is the meaning of this question? The meaning is, why didn't the bird want to stay in the cage despite all comforts? Now let, let's see the answer. हर तरह की सुख सुविधाएं पाकर भी पक्षी पिंजरे में बंद नहीं रहना चाहते, क्योंकि पक्षियों को बंधन पसंद नहीं है।
वे सदा खुले आकाश में उड़ना चाहते हैं। So children, when you study this answer, you must understand the meaning of each and every sentences. Okay, the meaning of the first sentence is हर तरह की सुख सुविधाएं पाकर भी पक्षी पिंजरे में बंद नहीं रहना चाहते। So this much you can write from the question itself. Okay, and the answer is क्योंकि, because पक्षियों को बंधन पसंद नहीं है। So the birds don't like bandhan. What is bandhan? Meaning of bandhan is bondage. Okay, so the birds don't like bondage. वे सदा खुले आकाश में उड़ना चाहते हैं. Means they always want to fly in the sky. So that is why even though they are getting all the comforts in the cage, they are not happy inside the cage. It's clear? Now the second one, पक्षी उन्मुक्त रहकर अपनी कौन-कौन सी इच्छाएं पूरी करना चाहते हैं? पक्षी उन्मुक्त रहकर अपनी कौन-कौन सी इच्छाएं पूरी करना चाहते हैं? Meaning of this question is, which all wishes do the bird want to fulfill? And let's see the answer. पक्षी उन्मुक्त रहकर अपनी निम्न इच्छाओं को पूरा करना चाहते हैं. Means at first you have to write this sentence. The meaning of this sentence is the birds want to fulfill निम्न इच्छाओं. The meaning of निम्न इच्छाओं means the following wishes. The wishes are, the first one is खुले आकाश में उड़ना. That means to fly in the sky. Then बहता जल पीना. What is बहता जल पीना? To drink the water flowing in the river. Then third one is नीम की कड़वी निबोरियां खाना. The next wish of the bird is to eat the bitter seeds of that neem tree. That fourth one is अनारूपी तारकों को चुगना. Okay, so the birds, they have a wish to, uh, reach there in the sky and to peck all the stars which are looking like anar. What is anar? The pomegranates seeds. The last one is Kshitij se milna. What is Kshitij se milna? So they have a wish to reach till that Kshitij. What is Kshitij? Horizon. Okay. Now the third one is the third question. पक्षियों को पालना उचित है अथवा नहीं? अपने विचार लिखिए। पक्षियों को पालना उचित है अथवा नहीं, अपने विचार लिखिए। So what is the meaning of this question? The meaning is, is it fair to foster birds in a cage? अपना विचार लिखिए, write your opinion. So this question says that you have to write your opinion. I think that all of you may have different opinions. Some of you are thinking that it is good and it is not good. Okay, but after studying this chapter, so all of you must have a same answer. So that answer must be, it is not good, it is not fair, ये उचित नहीं है. Now see the answer. पक्षियों को पालना उचित नहीं है. And the answer is, after studying this poem, I think that it is not fair that we should or we foster a bird in a cage. क्योंकि because ईश्वर ने उन्हें उड़ने के लिए पंख दिए है। Means the God has given them wings for what purpose? उड़ने के लिए, टू फ्लाई इन the sky. वे हरदम आसमान में उड़कर स्वच्छंद रहना चाहते, means they always want to fly in आसमान, इन स्काई, एंड वे स्वच्छंद रहना चाहते, मीन्स they want to be स्वच्छंद। What is स्वच्छंद? They want to be free. Then उन्हें बंधन में रहकर मिलने वाली सुविधाओं से कठिनाइयों से भरी आज़ादी महत्वपूर्ण है। And according to the poet, so it says that उन्हें बंधन में रहकर मिलने वाली सुविधाओं से कठिनाइयों से भरी आज़ादी महत्वपूर्ण है। Means they think that this आज़ादी is more important than all the comforts that they are getting inside the, the locked cage. Now the last one is, इस कविता का संदेश क्या है? Means what is the message of this poem? Answer, इस कविता का संदेश ये है कि पशु पक्षी हो या मानव, किसी को भी परतंत्रता पसंद नहीं है, सबको स्वतंत्रता ही भाती है। सो the answer is, इस कविता का संदेश ये है, means the message of this poem is, पशु पक्षी हो या मानव, किसी को भी परतंत्रता पसंद नहीं है। Means in this world no one like परतंत्रता। What is परतंत्रता? The meaning of परतंत्रता is opposite of स्वतंत्रता। The स्वतंत्रता is freedom and परतंत्रता is slavery. Okay, so no one like slavery. So maybe it's a bird or a पशु पक्षी or a animals or Manav. What is Manav? The human. So whoever it is, so nobody like slavery. Then, uh, सबको स्वतंत्रता ही भाती means all like स्वतंत्रता, all like freedom. So that is the message of this poem. Okay, so now we finish the first lesson and everything is given. All the question answers, meaning, everything is given. Okay, okay, thank you.